मुंबई के रास्ते स्वच्छता नगरी DUNGARPUR पहुंचा कोरोना। डूंगरपुर जिले के शहरी क्षेत्र शिवाजी नगर में मिला कोरोना पॉजिटिव 27 वर्षीय युवक। 7 मई को मुंबई से अपने अन्य साथियों के साथ कार में घर पहुंचा था। 8 मई को बुखार होने की वजह से जिला अस्पताल पहुंचकर युवक ने कराई जांच। 9 मई को देर रात्रि हुई कोरोना की पुष्टि। देखते हैं चंद्रमौली चौबीसा की डूंगरपुर से रिपोर्ट। शनिवार को डूंगरपुर शहर में मुंबई से लौटे एक युवक के कोरोना संक्रमण से ग्रसित होने से शहर में कोरोना ने दस्तक दे दी। मुंबई से लौटे युवक में कोरोना की पुष्टि हुई। वहीं अब जिले में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर 10 हो गई। युवक 7 मई को अपने साथियों के साथ मुंबई से डूंगरपुर आया था। डूंगरपुर शहर क्षेत्र में पहला कोरोना पॉजिटिव केस सामने आया। शहर में कोरोना पॉजिटिव की रिपोर्ट आने के बाद जिले के चिकित्सा विभाग एवं प्रशासन में हड़कंप सा मच गया। सूचना प्राप्त होने पर जिले के आला अधिकारियों ने शिवाजी नगर क्षेत्र का रुख किया। शहर में पॉजिटिव मरीज की पुष्टि के बाद देर रात पुलिस ने हाउसिंग बोर्ड के सेक्टर 2 स्थित संक्रमित युवक के घर पहुंची और परिवार से युवक की ट्रेवलिंग हिस्ट्री के बारे में पता किया। शिवाजी नगर सेक्टर 2 निवासी 27 वर्षीय युवक 7 मई को 3 अन्य साथियों के साथ खुद की कार से डूंगरपुर लौटा था। घर में उसका बड़ा भाई और मां भी रहते हैं। युवक को 8 मई को बुखार की शिकायत हुई तो स्वयं स्वास्थ्य जागरूकता व कोरोना के प्रति निर्भय होकर अपने स्कूटर को चलाकर सामान्य चिकित्सालय पहुंचा, जहां चिकित्सा टीम द्वारा प्रथम दृष्टया जांच में कोरोना के लक्षण दिखाई पड़ने पर युवक के सैंपलों को एकत्रित कर लेबोरेटरी जांच के लिए भेजे, जिसकी शनिवार देर रात आई रिपोर्ट कोविड 19 पॉजिटिव पाई गई। सूचना पर शहर कोतवाल चांदमल सिंगारिया भी युवक के घर पहुंचे और उसके भाई और मां से युवक के बारे में जानकारी ली। परिजनों से मिली जानकारी के अनुसार युवक मुंबई के कुर्ला इलाके में मोबाइल की दुकान चलाता था। साथ ही युवक बेल बाजार में रहता था। डूंगरपुर शहर में कोरोना संक्रमित युवक की पुष्टि के बाद जिला कलेक्टर मजिस्ट्रेट कराराम ने पॉजिटिव निकले युवक के घर को केंद्र बिंदु मानकर और इसके आसपास के क्षेत्र में निषेधाज्ञा लागू कर दिए। पूरे क्षेत्र में आगामी आदेश तक कर्फ्यू लागू रहेगा। शहर में कोरोना पॉजिटिव युवक की पुष्टि होने की सूचना सामने आने के बाद संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आए सभी 5 लोगों को आइसोलेशन वार्ड में भर्ती कराया है। वहीं शिवाजी नगर कॉलोनी सहित उसके आसपास के पूरे इलाके में कर्फ्यू लगाकर पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। डूंगरपुर से चंद्रमौली चौबीसा और अंकुर स्टूडियो के साथ मैं Ravi Rathore, Goldie Gofan TV. Gofan TV channel को सब्सक्राइब करके हमारा हौसला बढ़ाएं और हम आप तक पहुंचाएंगे खबरों की दुनिया से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट।